नमस्कार, Loktantra Samachar में आपका स्वागत है। एकल अभियान से संबंधित भारत लोक शिक्षा परिषद के अंतर्गत पूर्वी दिल्ली चैप्टर द्वारा एकल परिवार होली मिलन समारोह एवं राष्ट्रीय कवि सम्मेलन का आयोजन कमानी ऑडिटोरियम नई दिल्ली में किया गया। इस कार्यक्रम के आयोजक यश ए एलोय के सीएमडी नवल दारुका जी रहे। आगे की जानकारी के लिए देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
समाज के दानवीरों, प्रबुद्ध महानुभावों, शिक्षा प्रेमियों के सहयोग से आज देश भर में एकल विद्यालय संचालित हो रहा है। एकल अभियान से संबद्ध भारत लोक शिक्षा परिषद के तत्वाधान में पूर्वी दिल्ली चैप्टर द्वारा एकल परिवार होली मिलन समारोह एवं देशभक्ति से परिपूर्ण राष्ट्रीय कवि सम्मेलन का आयोजन मंगलवार 19 मार्च 2019 को कमानी ऑडिटोरियम, नई दिल्ली में किया गया। इस कार्यक्रम के आयोजक एस ए एलॉय के सीएमडी एवं पूर्वी दिल्ली चैप्टर के क्षेत्रीय प्रभारी नवल दारुका जी द्वारा किया गया। इस कार्यक्रम के स्पॉन्सर एस ए एलॉय द्वारा किया गया, जिन्होंने कार्यक्रम को बहुत ही व्यवस्थित ढंग से आयोजित किया। कार्यक्रम में आए हुए गणमान्य महानुभावों को शॉल ओढ़ाकर एवं गुलदस्ते देकर सम्मानित किया गया। एकल परिवार होली मिलन समारोह एवं देशभक्ति से परिपूर्ण राष्ट्रीय कवि सम्मेलन का उद्देश्य सामाजिक समरसता एवं आपसी भाईचारे की भावना को विकसित करना है। इसके साथ ही एकल विद्यालय अभियान को और अधिक सशक्त करने की दिशा में कार्य करना है। इस कार्यक्रम में प्रसिद्ध कवि डॉक्टर हरिओम पवार, पद्मश्री सुनील जोगी, श्री राजेश चेतन, श्री यूसुफ भरद्वाज, सुश्री कल्पना शुक्ला, श्री बनज कुमार बनज जी अपने काव्य पथ के माध्यम से लोगों में राष्ट्रभक्ति का जोश भर दिया। एकल परिवार होली मिलन समारोह में आए हुए कई दानवीरों ने सौ विद्यालयों का दान देकर शतकवीर बनना स्वीकार किया। इसके साथ ही कई अन्य दानदाताओं में अपने अपने समर्थ के अनुसार एकल विद्यालय के लिए सहयोग किया। एकल अभियान के केंद्रीय कार्यकारिणी के अध्यक्ष श्री बजरंग बागड़ा जी ने कार्यक्रम के मुख्य आयोजक नवल दारुका जी को इतने बड़े आयोजन के लिए धन्यवाद कहा। एकल ग्रामीण एवं वनवासी क्षेत्र के बच्चों की पंचमुखी शिक्षा के लिए कार्यकर्ता हैं। वह दिन दूर नहीं जब भारतीय संस्कृति एक बार फिर पूरे विश्व का नेतृत्व करेगी। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि बीजेपी दिल्ली प्रदेश के महामंत्री श्री कुलजीत सिंह चहल ने अपने संबोधन में कहा है कि शिक्षा के माध्यम से समाज निर्माण की दिशा में जो कार्य एकल द्वारा किया जा रहा है, वह बहुत ही सराहनीय है। उन्होंने कार्यक्रम के संयोजक श्री नवल दारुका जी का धन्यवाद करते हुए कहा है कि मुझे खुशी है कि मुझे आप सभी समाज सेवियों के समक्ष अपनी बात कहने का अवसर प्राप्त हुआ है।
भारत लोक शिक्षा परिषद के प्रधान श्री नंद किशोर अग्रवाल ने एकल से जुड़ने के लिए लोगों को प्रेरित किया और अधिक से अधिक सहयोग की अपील की है और नवल दारुका जी को इस ईश्वरीय कार्य में लोगों को जोड़ने के लिए धन्यवाद किया।
सर, सबसे पहले तो आपका डेली डायरी पे बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, एकल जो आज इतना बड़ा नाम हो गया है, तो आखिर एकल विद्यालय है क्या?
ये एक सिंगल टीचर स्कूल है, जिसमें एक स्कूल में एक टीचर होते हैं और उसमें तीस विद्यार्थी लगभग होते हैं। उसमें लड़का लड़की दोनों होते हैं।
सर, एकल से आप कब से जुड़े हुए हैं?
मैं 2004 से जुटा हूँ।
सर, ये जुड़ना मतलब अपना कुछ आप बताइए कि कैसे आप जुड़े एकल से, आपको कैसे एकल के लिए काम करना कितना अच्छा लगता है?
ऐसे कि ये जो एकल है, ये एफ़ टी एस है, वन बंधु परिषद। ये उन्नीस सौ चौरासी में झारखंड से ही शुरुआत हुआ था। तो हमारे फादर जो हमारी फैमिली मेंबर है, वो धनबाद से ही जुटे हुए थे। जब मैं वहाँ से दिल्ली आया तो यहाँ 2004 में यहाँ जुटा मैं। जुटने का कारण यह है कि इससे हमको बहुत प्रेरणा मिलती है, बहुत प्रेरणा मिलती है, कॉन्टेक्ट्स भी बनते हैं, मुझे कुछ एनर्जी फील होती है, इससे कि मैं एकल से जुटा हुआ हूँ।
सर, कितनी संतुष्टि मिलती है बच्चों को पढ़ता देख या फिर बढ़ता देख, युवाओं को बढ़ता देख और बच्चों को आज किस मुकाम पे पहुँच गए हैं वो बच्चे?
इसका तो कोई एंड नहीं है बताने का, लेकिन मैं कह नहीं सकता हूँ अपनी ज़ुबान से। बहुत अच्छा लगता है, लगता कोई प्रभु की सेवा से बढ़ के सेवा है ये। इन छोटे छोटे बच्चे के दो साल, चार साल, छः से बच्चे को मेरे लिए बहुत आशा है कि इन बच्चे को मैं क्या इतना पढ़ाऊँ, इतना पढ़ाऊँ कि देश के भविष्य तभी सुधरेगा। ये बहुत अच्छा मैंने मुझे महसूस होता है इससे।
सर, एकल जो इतना बड़ा काम कर रहा है वो शिक्षा के साथ साथ बच्चों में संस्कार भी डाल रहे हैं, जो आज के टाइम पे बहुत ज़रूरी हैं, तो वो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
ज़रूर, बहुत ज़रूर बहुत अच्छा संस्कार डाल रहे हैं। खाली पढ़ाना ही नहीं हमारा काम है, हमारा का, काम ये भी कि बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ स्वास्थ्य संबंधी जो आज एक विजन है, पाँच सात साल में हुआ कि बच्चों को स्वास्थ्य से किस तरह से ध्यान रखना है, उनका कोई प्रॉब्लम नहीं हो, किसी तरह का बीमारी छूत छात की नहीं हो, वो भी होता है। कुछ हम लोग उनको ज्ञान की बातें भी देते हैं, धर्म की भी बातें ज्ञान देते हैं, धर्म संबंधी भी ज्ञान देते हैं कि धर्म क्या है, उसकी प्रति उन लोग को जानकारी मिलती है और बच्चों धीरे धीरे वो उसको अनुभव फील करते हैं।
सर, हाल ही में आपने एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया था, उस कार्यक्रम के आयोजन में कितनी कठिनाइयां आई और कितने सफलतापूर्वक ये वो कार्यक्रम संपन्न हुआ?
नहीं, कार्यक्रम में तो कठिनाई कुछ नहीं है, एक सोच है, लेकिन कठिनाई देखा जाए तो होता ही है। शुरू शुरू में कार्यक्रम जब भी करते हैं, और इस कार्यक्रम का मेरा एक ही सोच था कि इसको पूरा अच्छा से इसका एक हमें हिट प्रोग्राम देना था, और मैंने इसमें दिया भी और लोगों ने इसमें हमें बहुत सहयोग किया। हमारे चैप्टर जो इस दिल्ली के चैप्टर के लोग हैं, उन्होंने मुझे हेल्प भी किया है। उसमें विशेष करके अतुल जैन है, उन्हें बहुत ज़्यादा हमने हेल्प किया है। और शिल्पा जी हैं जो हमारी यहाँ पर ऑफिस के बेरर हैं, वो भी बहुत हेल्प की हमारे को इस कार्य में। अब उसका उस लेके बहुत अच्छा प्रोग्राम सोच के चले, बहुत अच्छा सक्सेसफुल हुआ। लोगों का फ़ोन भी काफ़ी आ रहा है। इस चलते हमारे को डोनेशन, सबसे बड़ी बात है जो डोनेशन हमको मांगना नहीं पड़ रहा है। लोग दो स्कूल, पाँच स्कूल, दस स्कूल, सौ स्कूल भी दे रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छा 2019 में अच्छा रिकवरी करूँगा। मेरी जो टारगेट है कि ईस्ट दिल्ली चैप्टर से मैं 2019 में 3000 स्कूल का टारगेट लेके 4000 स्कूल का टारगेट लेके चल रहा हूँ, अचीव कर लूँगा, कोई बहुत कठिनाई नहीं है।
सर, एकल की जो वन यात्राएँ होती हैं उनके एक्सपीरियंस के बारे में कुछ बताइए।
मैं खुद झारखंड से हूँ, झुमरी तिलैया आते जहाँ नक्सलाइट एरिया, और मैं उसका क्या अनुभव बताऊँ। मैं तो गया नहीं, मैं तो हमेशा ही जाता हूँ। मैं गाँव से हूँ। झुमरी तिलैया एक बहुत फेमस जगह है और वहाँ आदिवासी बहुत रहते हैं। कोडरमा क्षेत्र में, कोडरमा अंचल से मैं हूँ और कोडरमा एक डिस्ट्रिक्ट है, वहीं का मैं हूँ झारखंड से। तो मुझे वहाँ का पूरा आइडिया है कि गाँव में क्या, जो गाँव में अच्छी तरह का अनुभव जो होता है ना, वो शहरों में नहीं है।
सर, वन यात्राओं के बाद क्या चेंजेस आए उन जगहों पे जहाँ पर एकल ने वन यात्रा की?
बहुत चेंज आया। अब लोगों में सब, सब बहुत समझदार हो गए हैं लोग, पढ़ने लिखने से थोड़ी मात्रा सीखने लगे हैं। पहले तो वहाँ लोग साइन नहीं करना जानते थे, आज ये हालत है कि लोग वहाँ पर साइन भी कर रहे हैं और समझदार भी हो गए हैं। अब बेवकूफ़ भी नहीं बन सकते गाँव वाले से अब। और वहाँ लोग समझने लगे, गंदगी नहीं फैलाते, जो जगह जगह गंदगी फैला देते थे गाँव में और गोबर जहाँ तहाँ फेंक देते थे, अब वो सब कुछ नहीं हो रहा। अब वो उसका एक अनुभव फील कर रहे हैं और बहुत बढ़िया से उसका उपयोग कर रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
सर, आप आज के युवाओं को क्या संदेश देना चाहते हैं और क्या चाहते हैं कि क्या युवा कैसे एकल से जुड़ें?
मेरा तो बहुत प्रयत्न रहेगा इन लोग के जुटना का, आगे का युवा ही इसके भविष्य है। अगर मैं इन लोगों को इतना ही कह सकता हूँ हाथ जोड़ के कि इन लोगों को एकल को एकल से जुटना चाहिए। और अगर वो एकल से जुटेंगे तो देखिएगा वो गांव-गांव में चले हमारे साथ, मैं लेके चलता हूँ, किस तरह को वो फीलिंग आएगी। जब तक वो गांव में नहीं जाएंगे, शहर के लोग, शहर के लोग जो गांव नहीं जाएंगे युवा लोग, तब तक उनको ये फीलिंग नहीं आएगी। जब एक बार चले हमारे साथ, मैं विश्वास दिलाता हूँ, एक बार चले, फिर उनको मन में श्रद्धा बढ़ जाएगी कि हम एकल के साथ जुटें और बहुत जल्दी जुटेंगे। जो मोटिवेट आज हमारे हिंदुस्तान में जो युवा पीढ़ी कर सकती है, वो हम अब हम लोग उतना नहीं कर पाएंगे। तो हम चाहेंगे युवा को इसको एकल के साथ जुटे और गांव चले और देखे क्या अच्छा।
सर, मेरा आपसे एक आखिरी सवाल और बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल कि जो लोग आज भी अपने बच्चों को सिर्फ काम पे भेज रहे हैं, पढ़ाई करने नहीं भेज रहे, आज भी कई बच्चे शहरों में भी ऐसे हैं जो स्कूल नहीं गए हैं कभी, तो उन माँ बाप से आप क्या कहना चाहते हैं?
मैं तो यही कहूँगा उन माँ बाप को ऐसे गलती ना करें, बच्चों को पढ़ाई भी कराएं और ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि कोई बच्चा जैसे अब हमें हमारे कई ऐसे लोग हैं जिनके बच्चे पढ़े नहीं हैं, लेकिन बिजनेस में काम कर कार कर रहे हैं बिना पढ़ाई के भी, ऐसा बात नहीं है, वो सीख जाते हैं, वो भी एक पढ़ाई है। ऐसा नहीं कि पढ़ के ही कोई काम होता है, बिना पढ़े लोग लिखे भी लोग भी काम करते हैं, ऐसी बात नहीं है। और उसमें सफलता हासिल करते हैं। आपने देखा होगा भी होगा, आप कई वर्षों पहले भी लोगों ने बिना पढ़े लिखे भी लोग बहुत आगे बढ़ गए हैं। लेकिन पढ़ना आज के युग में ज़रूरी है, चाहे कहीं के भी बच्चे हो, चाहे वो शहर के बच्चे हों, चाहे वो गाँव के बच्चे हों, सबको पढ़ना ही होगा। अब अल्टीमेटली कोई दूसरा रास्ता नहीं है।
सर, सबसे इम्पोर्टेंट बात फैमिली। तो आपको इतना एकल के साथ जुड़े रहने में आपकी फैमिली ने आपका कितना सहयोग दिया, कितना साथ दिया, जो कि हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण है कि हमारी फैमिली का हमारे साथ साथ होता है तो और चीज़ें आगे बढ़ती हैं। तो फैमिली का कितना साथ था?
नहीं नहीं, फैमिली का बहुत सपोर्ट रहा, ऐसी कोई बात नहीं है। फैमिली में हमारी धर्मपत्नी कुसुम दारुका जी, हमारे दोनों बेटे अश्वनी और साकेत जी ने बहुत सपोर्ट किया इस काम में। जैसे भी लिस्ट उस्ट बनाना है, लोगों को इनवाइट करना है, को कोऑर्डिनेट करना है, ये काम मेरे बच्चों ने बहुत किया। और सबसे बड़ी खुशी की बात है, मैं ये चाहता हूँ कि मेरे बच्चे भी आगे बढ़े एकल में। मैं इसीलिए के उनको मोटिवेट करना चाह रहा था, तो मैंने उन्हीं से कहा कि भाई तुम्हारी कंपनी से भी हमको सपोर्ट दिलाओ।
जी सर।
तो उन्होंने अपनी कंपनी है जो S L I private limited, उसने उन्होंने हमको मोरल सपोर्ट किया है डोनेशन देके, और इस प्रोग्राम को बहुत आगे बढ़ाया है। तो इसमें परिवार का तो सहयोग होता ही है और लोगों का भी सहयोग होता है और परिवार का भी विशेष सहयोग होता है, क्योंकि उन्हीं के सहयोग से हम आगे बढ़ सकते हैं।
सर, BLSP के लोगों का आपका बहुत मॉरल सपोर्ट भी रहा, बहुत साथ रहा, तो उनमें आप किनको धन्यवाद कहना चाहते हैं?
हाँ, नहीं नहीं नहीं, इसमें मैं विशेष करके ऑफिस के जितने भी पदाधिकारी हैं भारत लोक शिक्षा परिषद के, मनीषा जी हैं, अपने राजीव जी हैं, मिश्रा जी हैं, मंगला जी हैं, ऐसे कई अच्छे परिवार जिनका मैं नाम भी नहीं पूरी तरह जान पाता हूँ, तो उनका तो बहुत मुझे सपोर्ट मिला।
उन
आज उनका ही सपोर्ट है कि उन्होंने लोगों को बुलाया, जोड़ा एकल के साथ, मैंने इनसे कांटेक्ट किया, उन्होंने इसका रिस्पॉन्स दिया। इससे ज़्यादा बहुत खुशी लगी कि इस काम में हमको बहुत लोग सेंट्रल ऑफिस के जितने भी पदाधिकारी हैं बहुत सपोर्ट किए, इसमें कोई शक की बात नहीं है।
सर, जैसे कि आप झारखंड से बिलोंग करते हैं और हमने सुना है कि झारखंड में भी आप बहुत ही अच्छे काम कर रहे हैं और बच्चों को शिक्षा शिक्षित करने में बहुत बड़ा हाथ है आपका।
हाँ, अभी मैं झारखंड में एक साल से 2018 से जुटा हूँ। वहाँ पर बहुत शिक्षा के मामले में बहुत कमजोरी थी। अभी हाल फिलहाल में मैंने एक साल के अंदर भारत लोक शिक्षा परिषद ने एफ टी एस के माध्यम से, एफ टी एस के वन बंधु परिषद के माध्यम से 270 स्कूल चला रहा हूँ। मैंने नौ संच, एक अंचल में नौ संच है, नौ संच का मतलब नौ तिया सत्तर, दो सौ सत्तर स्कूल हमारे अभी कोडरमा अंचल में चल रहे हैं, जिसका पूर्ण मैं देखता हूँ।
जी।
वहाँ पर हमारे एक कार्यकर्ता हैं, बहुत उसके संच के हेड हैं, श्री राम रतन महर्षि, जो उस क्षेत्र में, उस गांव में जा जा के 270 स्कूल चल रहे हैं। उसमें सभी टीचर जो हैं 80% आचार्य हैं और 20% टीचर हैं, आचार्य लोग हैं जो गांव-गांव में बच्चों को पूरा पढ़ा रहे हैं, स्वास्थ्य संबंधी भी बता रहे हैं। और हमने अभी एक नया काम और किया वहाँ पर कि ग्राम उत्थान योजना को भी हम बहुत जल्दी 2019 अक्टूबर तक ग्राम उत्थान योजना से उनको जोड़ देंगे। ये हमारा पूर्ण प्रयास है। तो विशेष करके हमारे वहाँ राम रतन महर्षि जी जी द्वारा हमें बहुत सपोर्ट मिल रहा है। मैं तो यहाँ से देखिए जा नहीं सकता हूँ, लेकिन मेरा प्राय जब भी दो तीन महीने से कोडरमा अंचल में जाना होता है झुमरी तलैया, तो मैं प्रायः सब गांव-गांव में स्कूल देख के आता हूँ। एक दिन में पाँच स्कूल सात स्कूल देख पाता हूँ। मैं एक हफ्ता रहता हूँ तो बीस बीस पच्चीस स्कूल का भ्रमण करता हूँ। वहाँ भी अच्छी मात्रा में स्कूल चल रही है। ये इसके लिए मैं उनको धन्यवाद देता हूँ राम रतन जी महर्षि।
सर, न्यासी मंडल जो है उनके साथियों का क्या सहयोग रहा इसमें?
मैडम, जैसे हमारे को जो मोरल सपोर्ट जो दिया है ना, ये खास करके लक्ष्मी नारायण जी गोयल, सुभाष अग्रवाल जी, अपने नंद किशोर अग्रवाल जी, उन्होंने काफ़ी सपोर्ट किया हमारे को। वो हमारे को इतना तंग किए, बोले आप इस दिल्ली चैप्टर को आपको आगे बढ़ाना है। बढ़ाना तो है, लेकिन मैं काफ़ी प्रयत्न करना पड़ा, बहुत मेहनत करना पड़ा। कभी काफ़ी लोगों को पूरे दिल्ली में हर आदमी को बुलाए हमने। इसमें बहुत मोरल सपोर्ट हमारे को, खास करके लक्ष्मी नारायण जी गोयल, सुभाष अग्रवाल जी, नंद किशोर जी अग्रवाल, नरेश अग्रवाल, ये सब सब सभी जो भी न्यासी मंडल उनका मोरल सपोर्ट बहुत मिला, तभी ये मैं प्रोग्राम सक्सेसफुल कर पाया।
सर, कितना अच्छा लगता है जब लोगों का सपोर्ट होता है, साथ होता है, तो प्रोग्राम बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो कितना अच्छा महसूस होता है जब इतने लोग आपको मॉरल सपोर्ट देते हैं और आपका साथ देते हैं।
हाँ। नहीं, इस बहुत अच्छा सपोर्ट किया उन्होंने। इसे हमारा मोरल सपोर्ट के साथ हमारी बहुत कुछ सीखा भी मैंने कि किस तरह से लोगों से जुटना चाहिए। एकल विद्यालय का एक माध्यम मेरा बहुत अच्छा बना है। अब आगे से मैं इससे और मेहनत करूँगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि 2019 में नवंबर में मेरा नेक्स्ट प्रोग्राम फिर होने जा रहा है, उसमें इससे ज़्यादा लोग जुटेंगे। और वो भी अभी प्रोग्राम फाइनल नहीं हुआ, जब भी फाइनल होगा मैं विद इन दो टू थ्री मंथ्स में इनको प्रोग्राम को डिक्लेयर करूँगा और लोगों को अच्छे से अच्छे लोगों को जोड़ूंगा। ये मेरा पूर्ण विश्वास है हमारी ओर से, हमारे दोस्तों की ओर से और पूरे ईस्ट दिल्ली चैप्टर की ओर से।
सर, डेली डायरी भी यही कामना करती है कि आप ऐसे ही प्रोग्राम करते रहें और बच्चों को शिक्षित करते रहें।
देखिए, शतक वीर या महाशतक वीर वो कोई मायने नहीं रखता है। मेन चीज़ मेरे अपने हिसाब से जो मायने रखती है, सबसे पहले तो किसी ऐसी संस्था से जुड़ना जो हमारे देश में शिक्षा का प्रसार कर रही है, और वो भी उस जगह पर जहाँ पर उस तरह के साधन नहीं है लोगों के पास में कि वो अपने बच्चे को एजुकेट कर सकें। सो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है, शतक वीर या ये ये कोई मायने नहीं है। मेन इम्पोर्टेंट ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसके साथ में जुड़ें।
सर, जैसे कि अभी दारुका जी ने एक बहुत ही आयोजन किया था, एक प्रोग्राम का, होली मिलन समारोह का नाम दिया गया था उस प्रोग्राम को, तो उसमें कितना अच्छा आयोजन था और कितना सफल रहा वो आयोजन?
जी। जी। ये बहुत नवल दारुका जी मेरे दोस्त हैं, मैं उनको सबसे पहले तो उनको thank you बोलूँगा, क्योंकि दो साल पहले उन्होंने मुझे इस संस्था से जोड़ा। उससे पहले मुझे इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी।
जी।
सबसे पहले तो ऐसे लोगों को ही प्रणाम सबसे पहले, क्योंकि वो लोगों को देख देख के जोड़ते हैं उस संस्था से और उसके बारे में बताते हैं, तो उसके लिए भी टाइम चाहिए, वो भी अपनी तरह से एक तरीके से पुण्य का काम कर रहे हैं। जहाँ तक इस प्रोग्राम की बात है, ये बहुत ही सफल आयोजन उन्होंने किया। उनके परिवार का हर मेंबर उस परिवार, उस प्रोग्राम को सक्सेस बनाने के लिए जी जान से उन्होंने मेहनत की। और हालत ये थी कि जितनी सीट्स थी वो तो पूरी ऑडिटोरियम की फिल थी ही, उसके अलावा लोग खड़े हुए भी थे।
जी।
सो सफलता तो प्रोग्राम की उसी से देख लीजिए कि कितने लोग वहाँ पर थे।
सर, एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, दो साल से जैसे कि आप बता रहे हैं कि आप एकल से जुड़े हुए हैं, दो साल पहले की आपकी लाइफ और दो साल बाद एकल से जुड़ने के बाद सर कैसा महसूस होता है और कितने चेंजेस आए आपकी लाइफ में?
जी। देखिए, इंडिया एक ऐसा कंट्री है, यहाँ पे जो लोग भी हैं वो जो भी थोड़ा सा सक्सेस होते हैं वो ये सोचते हैं कि how to return back to society, हम सोसाइटी के लिए क्या कर सकते हैं। सो हम लोग भी और भी संस्थाओं से पहले से जुड़े हुए हैं, लेकिन कहीं मंदिर बनवाना एक चीज़ है या किसी को एक टाइम खाना खिलाना एक बात है, but education is the core foundation of any nation. That's why this is the most important thing. और मैं इससे इतना ज़्यादा इंस्पायर हुआ कि दारोगा जी जितना तो नहीं, लेकिन मैं भी लोगों को इंस्पायर करने की कोशिश करता हूँ।
सर, अपनी व्यस्त ज़िंदगी में इसके लिए टाइम निकालना कितना मुश्किल होता है?
अच्छे काम के लिए कभी कोई टाइम मुश्किल नहीं होता। ये जस्ट जैसे ही आपकी सोच में आता है, ऐसे ही आपकी सारी चीज़ें ऐसे ही मैनेज, सॉरी, ऐसी सब चीज़ें मैनेज हो जाती हैं।
सर, हमारे देश को ऐसे दानवीरों की कितनी ज़रूरत है?
देखिए, इंडिया पॉपुलेशन वाइज अगर देखें तो सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है
जी।
और हम बहुत साल तक हमारा देश गुलाम भी रहा। सो उस वजह से एजुकेशन के ऊपर कभी उतना फोकस रहा ही नहीं। गवर्नमेंट भी अपने तरीके से एजुकेशन पे फोकस कर रही है, बट गवर्नमेंट क्या करती है कि मोस्टली उस जगह पर जहाँ पर ज़्यादा लोग हैं, जहाँ पर कम लोग हैं, जो बहुत ज़्यादा दूर हैं, उस जगह पर अभी भी गवर्नमेंट की वो चीज़ें मिसिंग है। दूसरी, गवर्नमेंट स्कूल बना सकती है, बट ऐसे लोग नहीं ला सकती जो बच्चों को भी इंस्पायर करें कि आप पढ़ने आएँ।
जी। जी।
सो इसकी रिक्वायरमेंट अभी के पर्सपेक्टिव से तो इतनी ज़्यादा है कि मुझे लगता है अपने पर्सनली कि एकल विद्यालय भी केवल एक परसेंट काम कर पा रहा है जितनी हमारी नीड है इस टाइम पर।
सर, एकल से जुड़े लोगों को आप क्या कहना चाहते हैं, क्या मैसेज देना चाहते हैं?
मैं खाली एकल से जुड़े लोगों के लिए मैसेज होगा कि वो अगर कोई दस स्कूल दे रहा है या कोई बीस स्कूल डोनेट कर रहा है तो वो कोशिश और ज़्यादा की करें।
जी।
बाकी जो एकल से अभी नहीं जुड़े हुए हैं उनके लिए भी मेरा मैसेज है कि वो इस संस्था से जुड़ें।
जी।
बच्चों के बर्थडे, खुद के बर्थडे, एनिवर्सरी, कुछ उस तरह के एग्जाम्पल अपनी लाइफ में बनाएँ और ये देखें कि वो आपकी लाइफ लॉन्ग एक बच्चा भी उसमें से ठीक निकल गया, सो उसकी जो खुशी है वो किसी से भी कंपेयर आप नहीं कर सकते।
जी बिल्कुल।
सो सबके लिए मैसेज ये है, लेट्स डोनेट, लेट्स कंट्रीब्यूट. ज़रूरी नहीं है कि डोनेशन ही, और किसी भी तरीके से जो भी इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, I request and suggest everybody to contribute more and more.
sir एकल की हाँ। Sir एकल की एक बहुत ही अच्छी बात कि एकल बच्चों में शिक्षा के साथ साथ संस्कार भी देता है।
जी
सर उसके बारे में, उस शिक्षा और, और संस्कार के मिक्सचर के बारे में आप क्या कहेंगे?
जी। देखिए, जैसे हमारे सबसे पहले इम्पोर्टेंट शिक्षा है, बट ऑब्वियस है, बट शिक्षा का एक्चुअल यूज़ कब होगा?
जी। जब संस्कार बिल्कुल।
जब आपके अंदर संस्कार होंगे। आज के जो स्कूल्स हैं वो आपको जो किताबी ज्ञान है, मैं हिंदी में बोलूँ, वो तो देते हैं, लेकिन संस्कार नाम की चीज़ वहाँ पे मिसिंग है।
जी।
मेरे अपने अकॉर्डिंगली एकल विद्यालय एक ऐसी संस्था है जो एजुकेशन के साथ साथ वो भी प्रायोरिटी है कि हम अपने बच्चों के अंदर में वो संस्कार कैसे डालें कि वो अपने परिवार के लिए, अपने बड़ों के लिए, अपने देश के लिए कैसे सोचें।
सर मेरा आपसे आखिरी प्रश्न या मैसेज कहूँ मैं उन लोगों के लिए जो आज भी अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजते या डरते हैं भेजने से, तो उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं तो मैं जो भी हूँ आज एजुकेशन की वजह से हूँ, गांव से आया हूँ। मैं सबको ये बोलना चाहूँगा कि अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ाएं, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। और जहाँ तक बच्चा पढ़ना चाहे उसके भी बियॉन्ड उसको पुश करके भी अगर भेजना पड़े तो भेजें। सो ये एक ऐसी चीज़ है जो पूरे परिवार का, पूरे गांव का और देश का भी साथ में फॉर्चून चेंज कर सकती है। So education is the must and foremost important thing in this world.